लास्ट वीडियो में हमने ब्लैक सॉइल कंप्लीट कर ली थी और अब नेक्स्ट जो सॉइल है वो है आपकी रेड और येलो सॉइल। ओके, देखो बेटा, red yellow soil develops on crystalline igneous rocks in areas of low rainfall. Underline करते जाना, red soil develops, red soil कहाँ डेवलप होती है? On crystalline igneous rock. Crystalline igneous, मैंने आपको बहुत अच्छी तरह से इग्नियस रॉक्स के बारे में बता दिया था। क्रिस्टलाइन रवेदार, दानेदार इग्नियस रॉक्स वाले एरियाज में डेवलप होती है जहां पर लो रेनफॉल यानी कम बरसात होती है। ऐसी, ऐसे एरियाज जो इग्नियस रॉक्स से रिलेटेड हैं, है ना, और जहां पर कम बरसात होती है, और कहां पर? In the eastern and southern part. Notes बनाओ, खुद बनाओ। In the eastern and southern parts of the Deccan plateau. ये मान लो डेक्कन प्लेटो है, इसका ईस्टर्न और सदर्न पार्ट, ये नोट करना, ईस्टर्न और सदर्न पार्ट। अभी मैप पर मैं शो कर दूंगा, ठीक है ना। डेक्कन प्लेटो के ईस्टर्न और सदर्न पार्ट पर ये डेवलप होती है और यहीं पर इग्नियस रॉक्स पाई जाती हैं, है ना। Yellow and red soils are also found in the, अब देखो इनके प्लेसेस मैंने बताया था ना आपको, प्लेस, क्रॉप्स और न्यूट्रिएंट्स, ये याद रखने हैं आपको। सॉइल्स में प्लेसेस, क्रॉप्स, कौन-कौन सी क्रॉप्स होती हैं और उस सॉइल में कौन-कौन से न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं, ये याद रखना है। तो अब कौन-कौन से प्लेस हैं? उड़ीसा, कौन-, कहाँ कहाँ पाई जाती है? The soils are found in the parts of Odisha, Chhattisgarh, ठीक है ना, southern parts of the middle Ganga plain. ये सब एक साथ मिले हुए हैं, ये ध्यान रखना मैप पर, ये एक साथ मिले हुए हैं मैप पर। Odisha, Chhattisgarh, southern part of the middle Ganga plain, ठीक है। कैसे देखो, ये इंडिकेशन देखो, रेड और येलो सॉइल, उड़ीसा, ये आपका यहां से देखिए, इसको डिवाइड करो, ये पूरा छत्तीसगढ़, उड़ीसा, ठीक है ना, ये sorry Chhattisgarh, middle Ganga plain, Orissa, ठीक है, ईस्टर्न सदर्न प्लेटो, ये भी आया था, ठीक है, ये पूरा एरिया इसको आप लोकेट करेंगे। क्लियर? देखिए और कहां मिलती है, along the Piedmont zone of the Western Ghat. Piedmont zone मैंने आपको, अ, हिमालय में भी बताया था, पेडमोंट जोन किसे कहते हैं। जैसे ये हिमालय है, देखिए बेटा ये हिमालय है, ये इसका वेस्ट हो गया, ये इसका ईस्ट हो गया, और इसकी जो फुट हिल्स हैं, यहाँ पर जो प्लेन्स बनते हैं ये होंगे आपके पेडमोंट प्लेन, पीपी, मैंने शो कर दिया इसको, ठीक है ना। तो इसी तरह से जो आपका वेस्टर्न घाट है, वेस्टर्न घाट है, तो वेस्टर्न घाट पेनिनसुलर प्लेटो में इस तरह से है, ठीक है, वेस्टर्न घाट, तो Piedmont zone of Western Ghat, तो वेस्टर्न घाट का पेडमोंट जोन इधर होगा या इधर होगा, इस साइड होगा, है ना। ये पेडमोंट जोन यानी कि वेस्टर्न घाट का की फुट हिल्स, वेस्टर्न घाट की फुट हिल्स इस साइड यहां पाए जाते हैं। मैप में लोकेट कर लेना इसको। These soils develop a reddish colour, इस सॉइल का कलर कैसा होता है, रेडिश हो जाता है। कब हो जाता है, due to the diffusion, diffusion के कारण। डिफ्यूजन मीन्स रिएक्शन, यानी क्रिया के कारण या मिलने के कारण, ये भी कर सकते हैं हम। ऑफ आयरन, आयरन के डिफ्यूजन के कारण होता है, ठीक है ना। दोबारा देखिए, these soils develop a reddish colour, इन मिट्टियों का रंग रेड हो जाता है। अब क्यों हो जाता है, due to diffusion of iron in crystalline and metamorphic rocks, ठीक है ना। देखो ये मेटामॉर्फिक रॉक है, है ना। इन मेटामॉर्फिक रॉक में आयरन का डिफ्यूजन यानी कि रिएक्शन होता है, आयरन का रिएक्शन होता है, इससे इस सॉइल का कलर कैसा होता है, रेडिश हो जाता है। क्लियर? It looks yellow, यहां फोकस करना, it looks yellow, ये यहां ऊपर देना रेड एंड येलो। रेड कब नजर आती है, रेड कब होती है, जब इसका diffusion, due to the diffusion of iron in crystalline and metamorphic rock, जब आयरन का डिफ्यूजन मेटामॉर्फिक रॉक से होता है, लेकिन जब ये येलो, येलो कब नजर आती है? जब ये हाइड्रेट फॉर्म में होती है। कब होती है? हाइड्रेट फॉर्म में। हाइड्रेट फॉर्म किसे कहते हैं? जैसे कि ये सॉइल है, ये है ड्राई, अगर ड्राई होगी तो ये नजर आएगी आपको रेड। कैसी आएगी? रेड। लेकिन जैसे ही ये वेट हो गई, वेट यानी गीली, तो ये आपको आएगी येलो। और वेट को हम क्या कहते हैं? हाइड्रेट फॉर्म, ठीक है ना। जब ये हाइड्रेट फॉर्म में होगी तब ये येलो होगी, और जब ये ड्राई होगी तो कैसी हो जाएगी? रेड। ओके, क्लियर। आगे देखिए, अब इसमें क्या करना है, आपको पॉइंट्स बनाने हैं। कैसे बनाने हैं मैं आपको क्लियर कर देता हूं। रेड सॉइल, ठीक है ना, number one, develops on the crystalline igneous rocks in the areas of rainfall in the eastern and southern parts of Deccan Plateau. Number one हो गया, है ना। अब फिर ये बात नंबर टू, रेड सॉइल्स, और फिर number two, yellow and red soils are also found in the parts of Odisha, Chhattisgarh, southern parts of the Middle Ganga plain and along the Piedmont zone of the Western Ghat. देखो वेस्टर्न घाट का पेडमोंट जोन भी हम देख लेते हैं। देखो रेड सॉइल, ये, ये वाला जोन, ये देखिए, ये वेस्टर्न घाट है, ये इसका पेडमोंट जोन हो गया। यहां पर लीचिंग के कारण, because of leaching, है ना, बरसात होती है, रेनफॉल होता है, रेनफॉल होने के बाद यहां से इरोजन होता है और उसके कारण से ये मिट्टी डेवलप होती है। ओके, आगे देखते हैं। अब आती है हमारी laterite soil. Laterite has been derived from the Latin word later, ठीक है ना। अब ये देखना, लेटराइट शब्द जो है, लेटिन शब्द लेटर से लिया गया है और लेटर का मतलब होता है ब्रिक, और ब्रिक का मीन्स होता है ईंट। क्या होता है? ईंट, जिससे हम मकान बनाते हैं। Clear? Laterite has been derived from the Latin word later. Later शब्द से लेटराइट शब्द लिया गया है, है ना। और लेटर शब्द किस, अ, लैंग्वेज का है? लेट, लेटराइट जो वर्ड है वो लेटिन लैंग्वेज का है और लेटर का मीन होता है ब्रिक।
The laterite soil develops under tropical and sub tropical climate with the alternate wet and dry season. इसको समझना है आपको, ठीक है ना। पहले तो ये समझो ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल जोन क्या होता है। ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल जोन क्या होता है, आराम से समझो, ढंग से समझो। देखो, आप वर्ल्ड मैप लेना या ग्लोब लेना, ठीक है, तो बिल्कुल मिड से एक हमारी रेखा है, लाइन है, जीरो डिग्री से जीरो डिग्री मैच करती है। इसको हम कहते हैं इक्वेटर। बड़े अच्छे से समझना, इक्वेटर क्या कहते हैं इसको, इक्वेटर। अब इस इक्वेटर से 23 डिग्री एंड हाफ नॉर्थ में और 23 डिग्री एंड हाफ साउथ में, नॉर्थ इधर होगा और साउथ इधर होगा। 23 degree and half north, 23 degree and half south. इसको भी ड्रॉ कर लेते हैं हम, इंक चेंज कर लेते हैं थोड़ी सी, जिससे आपको क्लियर हो। देखिए ये यहां देखना, इक्वेटर, इक्वेटर से 23 डिग्री एंड हाफ नॉर्थ की तरफ, कुछ नहीं है, अपना वर्ल्ड मैप उठाना और उस वर्ल्ड मैप में देखना बिल्कुल मिड पार्ट से आपकी एक रेखा गई है जो जीरो डिग्री से ईस्ट से जीरो डिग्री वेस्ट को टच करती है, उसे हम इक्वेटर कहते हैं। हिंदी में इसका नाम है विषुवत रेखा, ठीक है, ओके। अब इस इक्वेटर से नॉर्थ, नॉर्थ इधर जाएगा और साउथ इधर आएगा। इक्वेटर से 23 डिग्री एंड हाफ किधर, नॉर्थ में, और 23 डिग्री एंड हाफ किधर, साउथ में। आप क्या करेंगे, क्या है इधर, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, जिसको हम हिंदी में कहते हैं कर्क रेखा, है ना, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। और 23 डिग्री एंड हाफ साउथ में क्या है, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन, जिसे हम क्या कहते हैं हिंदी में? मकर रेखा। तो अब इसको मैं और क्लियर कर देता हूं। जीरो डिग्री से 23 degree and half south, zero degree से 23 डिग्री एंड हाफ नॉर्थ, ये जो जोन होता है, ये पूरा जोन, ये जो जोन होता है, अभी आपने पढ़ा था ट्रॉपिकल और एंड ट्रॉपिकल जोन, ये, ये पूरा जोन, ये पूरा जोन होता है ट्रॉपिकल। कौन सा जोन होता है? ट्रॉपिकल जोन, उष्ण कटिबंधीय क्षेत्र यानी गर्म क्षेत्र होता है। ये कैसा क्षेत्र होता है, कैसा रीजन होता है? ये गर्म रीजन होता है। यहां तक क्लियर हो गया। जीरो डिग्री इक्वेटर से 23 डिग्री एंड हाफ साउथ में, जीरो डिग्री इक्वेटर से 23 डिग्री एंड हाफ नॉर्थ में। तो 23 डिग्री एंड हाफ नॉर्थ में जाएंगे तो हमको जीरो डिग्री से 23 डिग्री, डिग्री हम, आ, नॉर्थ में जाएंगे तो हमको कौन सी लाइन मिलेगी, कौन सी रेखा मिलेगी? ट्रॉपिक ऑफ कैंसर यानी कर्क रेखा। और अगर साउथ में आएंगे तो हम कौन सी मिलेगी? Tropic of Capricorn. Clear? तो जो जीरो डिग्री से साउथ में 23 डिग्री एंड हाफ और जीरो डिग्री से 23 डिग्री एंड हाफ साउथ में जो रीजन है, इतना जो रीजन है, यानी इन रेखाओं के बीच में जितने भी रीजन आ रहे हैं, जितने भी क्षेत्र आ रहे हैं, या हम और इजी लैंग्वेज में कहें जितने भी कंट्रीज आ रहे हैं, वो सारे कंट्रीज ट्रॉपिकल कंट्रीज होंगे। कैसे कंट्रीज होंगे? ट्रॉपिकल कंट्रीज होंगे। अब ट्रॉपिकल कैसे होंगे? जहां, जहां पर alternate wet and dry season होगा। ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल में क्या होता है? ट्रॉपिकल गर्म क्षेत्र होते हैं, है ना। ट्रॉपिकल सब ट्रॉपिकल में अल्टरनेट ड्राई एंड वेट, कभी बरसात होती है, कभी गर्मी पड़ती है, कभी बरसात होती है, कभी गर्मी पड़ती है, है ना। अब आगे बढ़ते हैं हम। अब इस 23 डिग्री एंड हाफ से हम चले जाएं किधर? इस साइड साउथ में कितना डिग्री? 66 एंड हाफ। और इसी तरह से इस 23 डिग्री एंड हाफ से साउथ में चले जाएं, उतना ही 66 डिग्री एंड हाफ साउथ में चले जाते हैं। क्लियर?
ठीक है, तो यहाँ पर आपकी, यहाँ पर ये जो, ये जो लाइन खींची हुई है, ये और ये, ठीक है, ये आती है आपकी आर्कटिक जोन, आर्कटिक सर्किल, और ये है अंटार्कटिक सर्किल। आर्कटिक सर्किल और अंटार्कटिक सर्किल, इनको हम कहते हैं, इस जोन को हम कहते हैं टेम्परेट जोन, टेम्परेट जोन। अभी आपको लिखा था ना यहां पर सब ट्रॉपिकल, और दूसरी लैंग्वेज में इसको कह सकते हैं हम सब ट्रॉपिकल, है ना, समशीतोष्ण, जिसको हम हिंदी में क्या कहते हैं, समशीतोष्ण। क्या कहते हैं हम, समशीतोष्ण। इसी तरह से 66 डिग्री एंड हाफ इधर साउथ में आ जाएंगे तो ये भी आपका टेम्परेट जोन होगा, ठीक है। अब ये देखिए, ये तो हो गया ट्रॉपिकल जोन और ये हो गया आपका टेम्परेट या सब tropical zone, sub tropical zone और ये tropical zone, tropical zone, sub, uh, sub tropical zone, clear. अब यहां बुक में आइए तो the laterite soil develops under tropical and sub tropical zone. तो अब लेटराइट सॉइल कहां पर डेवलप होती है? Laterite soil, let come on the matter. Laterite soil in जो इस जोन में डेवलप होगी, इस जोन में, यानी इस जोन में जितने भी कंट्रीज आएंगे वहां यहां पर हमें लेटराइट सॉइल देखने को मिलेगी। एक बार फिर से रिपीट करता हूं मैं, आपका मैप है, मैप में जीरो डिग्री से जीरो डिग्री को मैच करो तो वो तो आपकी आएगी इक्वेटर, ठीक है ना, इक्वेटर। अब इस इक्वेटर से 23 डिग्री एंड हाफ नॉर्थ में चलिए और 23 डिग्री एंड हाफ साउथ में चलिए, और तो यहां से और यहां तक का जो जोन बन रहा है, यहां से यहां तक का जो जोन बन रहा है, ये आपका आएगा ट्रॉपिकल जोन। क्या कहलाएगा? Tropical zone. तो यहां पर जो क्लाइमेट मिलेगा हमको वो कैसा मिलेगा? Tropical climate, tropical climate.
अब ट्रॉपिकल क्लाइमेट क्या होता है? उष्ण कटिबंधीय उष्ण जलवायु। कैसी? उष्ण जलवायु यानी गर्म जलवायु। आप इसको उष्ण फूष्ण छोड़ो, गर्म जलवायु, गर्म जलवायु यानी गर्मी ज्यादा मिलती है, ठीक है ना, गर्मी ज्यादा होती है। इस ये जोन 0 डिग्री से 23 डिग्री, 23 डिग्री और हाफ साउथ और नॉर्थ में, क्लियर? ये जोन यहां से यहां तक। फिर इसके बाद 23 डिग्री से 66 इधर और 66 इधर, इधर तो आएगा आर्कटिक सर्किल और 66 डिग्री एंड हाफ साउथ में जाएंगे तो ये आएगा आपका अंटार्कटिक सर्किल। क्लियर? ठीक है ना। अब ये कौन से जोन आ जाते हैं? ये आते हैं आपके टेम्परेट जोन। कौन से जोन आ जाते हैं? टेम्परेट जोन, जिसको आपके इसमें क्या दे रखा है? सब ट्रॉपिकल। इसको हम सब ट्रॉपिकल भी बोल सकते हैं, ठीक है ना। ये होते हैं हमारे समशीतोष्ण, समशीतोष्ण, गर्मी भी है और सर्दी भी है, ठीक है। तो अब ये अंदाजा लगाइए, आप ये गैस कीजिए कि इस जोन में जितने भी कंट्रीज आते हैं, इस जोन में जितने भी कंट्रीज आते हैं, यहां पर आपको लेटराइट सॉइल देखने को मिलेगी। ये नहीं ये सारे कंट्रीज में लेटराइट सॉइल है, जोन वाइज है ना। अब एक और समझ लीजिए, फिर आ जाइए 66 डिग्री से 0 डिग्री इधर और 66 डिग्री से 0 डिग्री इधर, ये हो जाता है आपको 0 डिग्री ये और 0 डिग्री ये, ये आता है आपका नॉर्थ पोल और ये आता है आपका साउथ पोल। ये बिल्कुल आपके फ्रिज्ड जोन है, फ्रिज्ड जोन यानी एकदम ठंडे क्षेत्र, एकदम ठंडे क्षेत्र। नेक्स्ट टॉपिक में जब क्लाइमेट वाला चलेगा तब आपको इसको क्लियर करके और समझाया जाएगा। I think this is clear कि लेटराइट सॉइल ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल, ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल क्लाइमेट में पाई जाती है, यानी कि इस एरिया में पाई जाती है। आप शो कैसे करेंगे? 0 degree, 23 degree, 23 degree half, फिर 23 डिग्री 66 एंड हाफ, 23 डिग्री से 66 डिग्री एंड हाफ, इस पूरे को एकदम बाहर निकाल लें और ये शो कर दें भाई ये तो आपका यहां तक तो ट्रॉपिकल हो गया और फिर इसके आगे आपका सब ट्रॉपिकल हो गया। अब आता है alternate wet and dry season, इसमें आया ना alternate wet and dry season. देखिए alternate wet and dry season क्या होता है।
Alternate wet and dry season, कभी बरसात होना और कभी बरसात ना होना, कभी बरसात होना और कभी बरसात ना होना, ठीक है। अब इसको मैं नेक्स्ट आपकी ऑफलाइन क्लास में कंप्लीट करूंगा, ओके। इसको अच्छे से कवर करना और पॉसिबली आज मैं सॉइल्स को ऑफलाइन में कंप्लीट कर दूंगा। जितने भी बच्चे देख रहे हैं इसके नोट्स कंप्लीट करना, ओके। Good day.